चोर्चन कब है और चोर्चन पूजा मंत्र दोहजार चोविस चोर्चन पूजा में रोहिनी नक्षत्र में चंद्रमा की पूजा की जाती है इस पूजा में रोहिनी नक्षत्र भादर सुकल पक्ष चतुर्थी चंद्रे नमा मंत्र का जाप किया जाता है चोर्चन पूजा से जुरी कुछ और बाते इस पूजा को घर की महिलाएं जैसे दीदी, मा या चाची करती है पूजा के लिए घर को गंगा जल से सुद किया जाता है और आंगन में चावल के आटे से रंगोली बनाई जाती है संध्या के समय चंद्रमा निकलने के बाद पूजा की जाती है पूजा में चंद्रमा को अर्ग दिया जाता है और भोग लगाया जाता है इस तिन मरर भांगनी का भी महत्व है हीर के उपर पूरी रख कर पूजा की जाती है और फिर उसे दो भाग में बाटा जाता है मानेता है कि जब पूरे देश कटे हुई चांद को देखने से परहेज करता है तब मितलांचल की लोग चोर्चन पर जल अरपित करते हैं कैसा लगा आप सभी को हमारा ये चोर्चन वीडियो प्लीज कमेंस करके जरूर बताईएगा अगर आप मेरे चैनल पे वे पहली बार आये हो तो प्लीज मिले चैनल को लाइक सब्सक्राइब और सेर करना बिल्कुल ना भूलना आप लोग के मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो ये था तो मैं बना दी सब्सक्राइब ट्रूर करना ऻाइक सब्सक्राइब गलिकी तो मैं अप्लीज में अप्लीज मेंच प्लीज जाइब ऑदाना आप रे जाएब